Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके या iOS app store पे जाके, एंड then आपको लेना होगा हमारा NEET UG का पेड Subscription, जिसके कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं 1, 3, 6, 12, 24। सिंस NEET UG का सिलेबस काफ़ी वास्ट होता है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर एंड मोस्ट रिकमेंडेड भी है। एंड आप देखेंगे कि एक साल के पैकेज में आप सिर्फ 6000 ऐड करते हो तो आपको मिलता है दो साल का package. On top of that अगर आप मेरा रेफरल कोड LUV10 ये लगाते हो तो मिलता है एक्स्ट्रा 10% का ऑफ, जो भी हमारी बेस प्राइस है। मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तवा है। मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूं और पर्सनली आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो आज हम बात करेंगे एक टर्म की जिसको बोलते हैं adaptive radiation. बहुत सिंपल सी चीज है, कोई कंफ्यूजन नहीं। एक चीज इसके लिए याद रख लो कि एक आप एवोल्यूशन मैंने आपको बता दिया, एक लाइफ फॉर्म से दूसरे लाइफ फॉर्म्स मॉडिफाई हो रहे हैं, तो that is adaptive radiation. लेकिन अगर ये पूरी की पूरी चीज एक, एक ही एरिया में हो रही हो, ठीक है, एक स्पेसिफिक एरिया में हो रही हो और एवोल्यूशन के बाद वहां से इधर से उधर चले जाएं, तो देखो क्या होगा। ये एक स्पेसिफिक एरिया है, यहां पे एवोल्यूशन हो रहा है, फिर इसके बाद यहां से अलग-अलग जगह जिन उनको अगर जाना है तो चले जाएंगे, ठीक है, लेकिन एवोल्यूशन जो है वो एक जगह हो रहा है। तो देखो तुम कैसे रेडिएट, ये रेडिएशन बढ़ गई ना, और एडाप्टेशन, एडेप्टिव एडाप्टेशन, अडेप्ट किया उन्होंने और रेडिएशन। तो इन दो टर्म से अब कंफ्यूज मत होना कि क्यों इसको adaptive radiation बोलते हैं, ठीक है। ये जो नीचे फिगर्स हैं अभी हम आएंगे, डार्विन फिंचेस हैं, क्या है ये मैं बताता हूं आपको कि जब डार्विन कहां पहुंचे, गालापागोस आइलैंड्स पहुंचे, उन्होंने क्या देखा, he observed an amazing diversity of creatures, मतलब इतने भिन्न प्रकार के, अ, वहां पे क्रिएचर्स प्रेजेंट थे, स्पेशली कौन सी, स्मॉल ब्लैक बर्ड्स, जिसको उन्होंने फाइनली कहा डार्विन्स फिंचेस। वो सबसे ज्यादा उनको अमेज किया कि चिड़िया सेम ही लग रही है लेकिन फिर भी इसके अंदर डाइवर्सिटी है थोड़ी थोड़ी। अब आप फिगर को देखो, देखो इनकी बीक, ठीक है, ये देखो इसकी ज्यादा पॉइंटेड है, ठीक है, इसकी शैलो है रिलेटिवली, है ना। तो क्यों पॉइंटेड होगी खुद सोचो। इंसेक्ट्स को जो खाते हैं, इंसेक्ट जमीन के नीचे हो गए, ठीक है, पेड़ के अंदर छुप गए गड्ढों में, ठीक है, तो उसके लिए पॉइंटेड चाहिए ना, जिससे आप अंदर जाके कीड़े निकाल सको। और जो पत्ती खाते हैं उनको बहुत ज़्यादा पॉइंटेड की जरूरत नहीं होती, ठीक है। तो इसी में देखो, he realised that there were many varieties of finches in the same island, एक ही आइलैंड जिसका नाम था गालापागोस आइलैंड।
All the varieties he conjectured evolved on the island itself. देखो मैंने adaptive radiation में बताया था ना कि एक ही जियोग्राफिकल एरिया में इवोल्यूशन होना चाहिए और फिर वहां से वो अलग-अलग जगह चली जाएं, तो वो अलग बात है। अब बात आती है from the original seed eating features many other forms with altered beaks arose, ठीक, enabling them to become insectivorous and vegetarian finches, ठीक है। This process of evolution of different species in a given geographical area starting from a point and literally radiating to other areas of geography is called adaptive radiation. पूरी की पूरी डेफिनेशन मैंने पहले आपको बता दी है, फिर से एक बार बता देता हूं कि एक ही ज्योग्राफिकल एरिया में देखो कैसे एवोल्यूशन शुरू हुआ। इस केस में अगर डार्विन फिंचेस की बात करें तो ये चिड़िया थी, ठीक है, पहले ये खाती थी फ्रूट, धीमे धीमे जब ये इंसेक्ट खाने की तरफ बढ़ गई, क्योंकि अब फ्रूट्स भी कम पड़ रहा था, ठीक है, खाना और भी तो खाने चाहिए ना, फ्रूट्स में नहीं तो इतना ज्यादा कंपटीशन हो जाएगा, ठीक है, इसीलिए इनको और भी खाना खाना था, कीड़ा खाना हुआ अगर, ठीक है, तो उसके लिए क्या हुआ, इनकी जो बीक थी वो पॉइंटेड होती चली गई, ठीक है। चलो, एंड ये सब हो कहाँ रहा था, सिर्फ और सिर्फ गैलापागोस आइलैंड्स पे, जो कि एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल एरिया था, इसीलिए हम इसको बोलते हैं adaptive radiation, ठीक है। अब Darwin's finches represent one of the best example of this phenomena, ये हम देख ही चुके हैं। तो डार्विन फिंचेस के अलावा भी क्या कोई एग्जाम्पल है? जी हाँ, अब हम देखेंगे another example is Australian marsupials. Marsupial आप देखेंगे मैमल का वो क्लास होता है जिसमें आगे पाउच होता है। कंगारू देखा है ना, कंगारू, तो एक कंगारू उसी का एग्जाम्पल है। अब इसमें क्या होता है, a number of marsupials each different from the other evolved from an ancestral stock. ये एंसेस्ट्रल स्टॉक था जो कि कॉमन था, इससे अलग-अलग तरीके के मार्सुपियल डेवलप हुए, लेकिन सब के सब एक ही एरिया में, जो कि था ऑस्ट्रेलि-, ऑस्ट्रेलियन आइलैंड कॉन्टिनेंट, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना। अच्छा, अब बात आती है when more than one adaptive radiation appeared to have occurred in an isolated geographical area, ठीक है, one can call this convergent evolution. Convergent evolution भी तो आप कह सकते हैं, इसको कन्वर्ज कर रहा है, ये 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 अलग-अलग हैं लेकिन एक ही जगह हो रहे हैं और फाइनली हो सकता है सेम कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए हो रहे हों, तो ये कन्वर्जेंट एवोल्यूशन कहलाएगा। Placental mammals in Australia also exhibit adaptive radiation in evolving into varieties of such placental mammals, each of which appears to be similar to a corresponding marsupial. ठीक है, तो बहुत ज्यादा इसमें दिमाग लगाने कुछ है नहीं, एग्जाम्पल याद रख लेना। प्लासेंटल वुल्फ हो गया, Tasmanian wolf, marsupial.
अब ये देखो, ये तुम डायग्राम देख सकते हो, मार्सुपियल रेडिएशन ऑस्ट्रेलिया में हो रही है। सबसे बड़ी बात, मार्सुपियल ही है, चाहे आप, चाहे आप कंगारू को ले लो, चाहे इसको ले लो, चाहे बैंडिकूट, कोआला, ठीक है, ये सब मार्सुपियल्स के ही एग्जाम्पल हैं। इधर भी आप देख सकते हैं कि मार्सुपियल्स की तो है ही है, लेकिन जो प्लासेंटल मैमल्स थे उसमें भी किस तरीके से कैसे आ रहा है मोल और ये सब, ठीक है। और ये सब जो मेन, आप कह सकते हैं कहाँ पे ये डेवलपमेंट हो रहा है, कहाँ ये चेंज हो रहा है, एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल रीजन में जो कि है ऑस्ट्रेलिया। इसीलिए हम इसको क्या एग्जाम्पल में कंसिडर करते हैं, adaptive radiation में। एंड आप देख सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल अगर पाउच के लिए है, एग्जाम्पल मान लो कि वो कैरेक्टरिस्टिक मार्सुपियल की है कि वो अपने बेबी को अपने पास रखे, तो कोआला में भी आगे देखो बेबी लटका रहता है, है ना, और कंगारू में भी लटका रहता है। है ये बिल्कुल अलग चीज, लेकिन काम एक ही हो गया, इसीलिए हम इसको डाइवर्जेंट, सॉरी कन्वर्जेंट एवोल्यूशन के एग्जाम्पल को भी कंसिडर कर सकते हैं। तो I hope कि आपको बेसिक आइडिया लग गया हो क्या होती हैं ये सब, डार्विन फिंचेस क्या थी, इसमें क्वेश्चन आता है, ध्यान रखना, गालापागोस आइलैंड्स का नाम याद रखना। एंड लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। LUV10 ये मेरा रेफरल कोड है, इसको यूज करके Unacademy से जरूर जुड़ना। इसको यूज करके वहाँ यूज करके वहाँ मिलेगा एक्स्ट्रा 10% ऑफ, प्लस वहाँ बहुत कुछ प्रेजेंट है आपके सिलेक्शन के लिए। और आपको पर्सनली मुझसे जुड़ना है तो L K Unacademy NEET UG ये मेरा टेलीग्राम लिंक है, इसमें एक डिस्कशन ग्रुप भी है जहां आप बता सकते हो कि आपको क्या लेक्चर्स आगे देखने हैं या कोई क्वेश्चन हो तो वो भी डिस्कस कर सकते हैं। तो इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय एंड thank you.